So hello everyone, how are you all, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी और ये जो हमारे चैप्टर की सीरीज चल रही है Indigo, इसे आप अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे और काफ़ी सारी चीज़ें हमारे जीवन में हमें सीखने के लिए इस चैप्टर से ज़रूर मिल रही है। और जहाँ पर भी आपको स्थान मिले सही जगह पर और एक अच्छे इरादे से आप में, आप इन सीखों को, ये जो लर्निंग्स हैं इन्हें अपनी लाइफ में अप्लाई करके और एक बहुत अच्छी और बेटर पोजीशन में पहुँच सकते हैं। ठीक है गाइस, तो लास्ट दो जो लेक्चर हैं उसमें हम लोगों ने काफ़ी सारा स्टोरी का लाइनअप देख चुके हैं। आज का हमारा जो लेक्चर है ये थर्ड लेक्चर होने वाला है जिसके अंदर हम आगे की स्टोरी देखेंगे। ठीक है गाइस, तो देखते हैं फिर गांधी जी ने आगे क्या किया। इन जून, जून के अंदर Gandhi was summoned to Sir Edward Gait. Gandhi ji जो हैं उन्हें सर एडवर्ड गेट जो है, जो कि लेफ्टिनेंट गवर्नर थे, उन्होंने बुलाया। Before he went he met leading associate. इससे पहले कि वो वहाँ गए उनसे मिलने के लिए, जितने भी लीडिंग एसोसिएट थे यानी कि जो प्रमुख उनके सहयोगी थे उनसे मिले। And again laid detail plan, और फिर से उन्होंने विस्तृत योजना बनाई कि भाई मैं वहाँ जाऊँगा, क्या बात करनी है, क्या बात नहीं करनी है, कैसे बात करनी है, कैसे बात नहीं करनी है, अगर वहाँ पर जाने के बाद में कॉन्सिक्वेंसेज या कुछ ऐसी स्थितियों का निर्माण हो जाता है कि मैं वहाँ से वापस नहीं आ पाऊँ, कुछ समय के लिए हो सकता है मुझे जेल भेज दें, तो आगे आपको आंदोलन को कैसे चला, उसकी पूरी विस्तृत योजना बनाई फॉर सिविल डिसोबीडियंस, सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए। If he should not return, अगर वो वहाँ से नहीं लौटते हैं तो। ठीक है, देखिए एक आदमी कितना दृढ़ निश्चयी है कि एक सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को लेकर के गांधी जी हर समय कितने सचेत रहते हैं, जबकि उनके जीवन का उस समय का एकमात्र ध्येय नहीं है ये, और भी दूसरे आंदोलन चल रहे हैं, और भी दूसरे कार्य हैं जिनको गांधी जी अपने जीवन में महत्व देते हैं, लेकिन हर वो चीज़ जिसे गांधी जी अपने जीवन में महत्व दे रहे हैं उन सारी चीज़ों पर आगे तक की डिटेल्ड प्लानिंग है कि मैं आऊं नहीं आऊं, कुछ हो नहीं हो, लेकिन यह काम नहीं रुकना चाहिए। और एक आप और मैं हूं <laughs> कि एक हमारे जीवन का मूल ध्येय है, आपका ध्येय है पढ़ना, मेरा ध्येय है पढ़ाना, लेकिन कई बार उसमें भी हम लोग चूक कर जाते हैं, उसमें भी हम लोग उसको उतना गंभीरता से नहीं ले पाते। लेकिन गांधी जी से यहाँ पर एक सीख, चीज़ ये सीखने को मिलती है कि जीवन में जो चीज़ें महत्व रखती हैं, जिन चीज़ों की इंपॉर्टेंस है, उन्हें इंपॉर्टेंस देनी चाहिए और उसके अकॉर्डिंग आपको अपनी आगे की पूरी प्लानिंग तैयार रखनी चाहिए। ठीक है गाइस, तो मैं भी इससे ही सीख रहा हूँ, आगे से मैं भी कोशिश करूँगा इसे और अच्छे से अप्लाई करने के लिए अपनी लाइफ में। Gandhi had four protected interviews with the lieutenant governor who as a result appointed an official commission of inquiry into the indigo sharecroppers situation. Gandhi ji ने चार बार, कितनी बार करी उनसे डिस्कशन, कितनी बार बातें करी? चार बार। प्रोटेक्टेड, प्रोटेक्टेड का मतलब ये होता है कि जो बंद कमरे में हो, सबके सामने ना हो। प्रोटेक्टेड इंटरव्यूज उनके साथ किए, वार्तालाप उनके साथ किए लेफ्टिनेंट गवर्नर के साथ। और इसका नतीजा क्या निकला कि जो उस समय की ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, ब्रिटिश सरकार, सरकार थी, उन्होंने उसी लेफ्टिनेंट गवर्नर को अपॉइंट कर दिया एक ऑफिशियल कमीशन यानी आयोग के तौर पर कि Indigo शेयर क्रॉपर्स का जो भी मुद्दा है उसकी आप ही जांच पड़ताल करो, आप ही क्या करो, उसकी इंक्वायरी करो कि भाई शेयर क्रॉपर्स की वास्तविक सिचुएशन क्या है। हैं? आप हमारे यहाँ पर मुद्दा लेके तो आ गए, गांधी जी अपनी इंक्वायरी करके पूरी आए, वो अपनी तैयारी से हैं, उनकी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन गवर्नमेंट भी तो अपनी तरफ से तैयार हो के साहब हम भी थोड़ा सा पता लगा लें कि चल क्या रहा है ताकि उसके अकॉर्डिंग निर्णय ले सकें, क्योंकि अंतिम निर्णय तो सरकार को लेना था उस समय के अनुसार। The commission consisted of landlords, government official and Gandhi as the sole representative of the peasant. तो यहाँ पर कमीशन जो है उसमें जितने भी लोग मिले हुए थे वो सारे लोग मिलकर के एक तरफ थे। उनमें कौन-कौन था? एक तो गवर्नमेंट खुद आ गई, लैंडलॉर्ड्स आ गए, गवर्नमेंट आ गई, और तीसरे जितने भी ऑफिशियल्स थे यानी कि जितने भी राजकीय कर्मचारी थे वो सब एक ही ग्रुप में, एक ही समूह में थे। और उनके सामने एकमात्र व्यक्ति थे गांधी जी, जो अकेले, सोल का मतलब क्या है, एकमात्र या अकेले रिप्रेजेंटेटिव थे, जो पक्ष रखने वाले थे किनका, ऑफ the peasants, यानी किसानों का पक्ष रखने के लिए वे अकेले ही वहां थे। और सामने देखे तो लैंडलॉर्ड्स भी बैठे हैं, ऑफिशियल्स भी बैठे हैं, गवर्नमेंट के लोग भी बैठे हैं, सारे लोग बैठे हैं। तो आप कल्पना कर सकते हैं कि वो दृश्य कैसा दिखता होगा कि जब उनके आपस में बातचीत होती होगी। Gandhi remained in Champaran for an initial uninterrupted period of 7 months, then again for several shorter visits. तो गांधी जी चंपारण में शुरुआत में ही, इनिशियल स्टेज में, यानी कि जब पहली बार गए थे, अनइंटरप्टेड यानी लगातार वहां पर 7 महीनों तक रहे थे। उसके बाद कई मौकों पर वो शॉर्टर विजिट्स, 2-3 दिन जाके वापस आ गए, फिर 1-2 दिन चले गए, फिर 4-5 दिन चले गए, तो ऐसे आना जाना उनका लगा रहता था। कई सारी, सेवरल का मतलब क्या होता है, कई, कई सारी जो है उनकी विजिट्स चंपारण में होती रहती थी, बार-बार आना जाना लगा रहता था। The visit undertaken casually on the entreaty of an unlettered peasant in the expectation that it would last a few days occupied almost a year of Gandhi's life. अब देखिए, बहुत एक गंभीर बात है कि वह, वह यात्रा, वह विजिट कौन सी, जो कलकत्ता से चंपारण तक की होने वाली थी कि भाई कलकत्ता हूं, लेने आ जाना, तुम्हारे साथ चलना है ना, 2-4 दिन 6 दिन जो भी चंपारण की समस्या होगी देख लेंगे और वापस आ जाएंगे। इतना ही तो विचार था, यही उन्होंने सोचा होगा। लेकिन वह यात्रा अंडरटेकन कैजुअली, जिसे बहुत ही साधारण माना जा रहा था, on the entreaty of an unlettered peasant, जो कि एक प्रार्थना से शुरू हुई थी एक अनपढ़ किसान की, इन द एक्सपेक्टेशन, और गांधी जी उससे ये एक्सपेक्ट कर रहे थे या गांधी जी ने ये अनुमान लगाया, संभावना देखी that it would last a few days, के कुछ दिनों की यात्रा होगी। Occupied almost a year of Gandhi's life. इस घटना ने या इस यात्रा ने गांधी जी के जीवन का लगभग एक साल का समय ले लिया। तो यहां पर क्या है कि गांधी जी ये सोच कर गए थे कि कुछ दिनों की बात है, जाकर देख के आए तो उन चंपारण में क्या चल रहा है, लेकिन अंततोगत्वा क्या हुआ, परिणाम क्या निकला, गांधी जी के जीवन का एक साल का समय केवल चंपारण के किसानों के लिए निकल गया। ठीक है, लेकिन उन्होंने इस बात को कभी भी गलत नहीं समझा, उन्होंने कभी ऐसे नहीं लिया कि यार क्या है मेरा टाइम वेस्ट कर रहे हो, नहीं, उन्होंने देखा कि बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा है जो चंपारण के गरीब किसानों का है और इसे सही तरीके से हैंडल करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जो तरीका था गांधी जी का, जिस तरीके से उन्होंने पू-, पूरे केस को हैंडल कर रहे हैं, भले एक साल का समय लग गया, लेकिन कहीं ना कहीं वो ब्रिटिश गवर्नमेंट को बार-बार बता रहे हैं कि किस तरीके से आप लोग यहाँ पर रहते हैं या काम करते हैं और वो तरीका सही नहीं है। The official inquiry assembled a crushing mountain of evidence. Official inquiry जो है उसमें असेंबल्ड बहुत सारी इकट्ठी हो गई, अ क्रूशिंग पूर्णतया या बुरी तरह से हारने वाले या ठोस माउंटेन ऑफ एविडेंस यानी ढेर खड़े हो गए, बहुत सारे सबूत खड़े हो गए जो ब्रिटिश ऑफिसर थे या लैंडलॉर्ड थे उनके against, against the big big planters, बड़े जमींदारों के विरुद्ध। And when they saw this, और जब उन्होंने देखा, दे अग्रीड, तो वो सहमत हो गए कि हाँ भाई आप कह रहे हो हमने गलत किया तो हमने गलत किया, उन्होंने इस बात में सहमति बताई। इन प्रिंसिपल, सिद्धांततः, to make refunds to the peasant, कि हाँ वो उन्होंने स्वीकार कर लिया कि भाई हमने गलती की है और हम सिद्धांतिक रूप से मान रहे हैं, नैतिक रूप से हम ये मान रहे हैं कि ये गलत हुआ है किसानों के साथ और हम पैसा वापस लौटाने को तैयार हैं। टू द पीसेंट्स, उन किसानों को जिन किसानों से हमने पैसा लिया है। But how much must we pay, they asked Gandhi. उन्होंने गांधी जी से पूछा कि हमें पैसा देना तो है, चुकाना तो है, लेकिन कितना चुकाना है? जितना लिया उतना देना है, उसका दो गुना देना है, उसका पांच गुना देना है। क्या लगता है आपको? फटाफट से कमेंट करके बताओ, कमेंट बॉक्स में करना कमेंट प्लीज, लाइव चैट में मत करना। क्या लगता है कि जब उन्होंने गांधी जी से पूछा होगा कि भाई कितना पैसा देना है वापस, पैसा लौटाना तो है, दैट्स अ फैक्ट, लेकिन कितना देना है, दो गुना, चार गुना, पांच गुना, दस गुना, या जितना लिया है उतना, कितना? आप फटाफट से पहले कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ आपकी सोच के हिसाब से। गांधी जी एक तरह से यहाँ केस जीत चुके हैं क्योंकि लैंडलॉर्ड्स वगैरह सबने अपनी गलती मान ली है। अब बस मुद्दा ये फंस रहा है कि कितना देना है पैसा।
देखें, They thought he would demand repayment of full of the money which they had illegally and deceitfully extorted from the sharecroppers. They thought, उन्होंने सोचा, he would, he कौन? गांधी जी, कि गांधी जी डिमांड करेंगे या मांग करेंगे रीपेमेंट ऑफ फुल, कि पूरा पैसा लौटाना है, ऑफ द मनी, यानी कि जो भी पैसा लिया है आपने पूरा का पूरा पैसा लौटाना है, which they had illegally and deceitfully extorted from the sharecropper, जो उन्होंने गैर कानूनी तरीके से और धोखे से जो एक्सट्रॉट किया है, एक तरीके से एक्सट्रॉशन मनी आप ये कह सकते हो कि जो छीना हुआ पैसा होता है, कब्जा किया हुआ पैसा होता है, फ्रॉम द शेयर क्रॉपर्स, उन बटाईदार किसानों से। ही आस्क्ड ओनली 50%, लेकिन गांधी जी ने केवल कितने परसेंट की मांग की कि जितना पैसा आपने लिया है उसमें से 50%, ओनली 50% पैसा आपको वापस लौटाना है। यानी कि आपने अगर किसी किसान से धोखे से 100 रुपए लिए हैं तो आप उसे 50 रुपए वापस दे दीजिए। गांधी जी ने केवल 50% की डिमांड की। अब आप या मैं अपने जैसे लोग होंगे तो अपने जैसे लोग ये वाक्य सुन, सुन करके अपने को लगेगा कि यार ऐसा कैसे, ये तो अन्याय है, 100 रुपए दिए और गांधी जी तो कह रहे हैं कि 50 वापस दे दो। लेकिन अब ये सोचो कि यहाँ बात पैसों की नहीं है, यहाँ बात है प्रिंसिपल्स की, कि आज तक ब्रिटिश गवर्नमेंट और जमींदार जो कभी अपने आप को किसी भी बात पे गलत मानने को ही तैयार नहीं होते थे, अगर ये अपॉर्चुनिटी हाथ से निकल गई तो पता नहीं दोबारा ऐसी अपॉर्चुनिटी कब मिलेगी जहाँ ब्रिटिश ऑफिसर्स और बड़े जो लैंडलॉर्ड्स हैं, ओनर्स जो हैं, लैंड ओनर्स जो हैं, वो अपनी गलती मान रहे हैं और पैसा देने को तैयार हैं। अगर यहाँ पर गांधी जी अड़ जावें, डेडलॉक की सिचुएशन हो जाए, तो गया ये मुद्दा भी हाथ से। तो एटलीस्ट कम से कम सैद्धांतिक विजय के लिए, एक प्रिंसिपल बेस्ड विक्ट्री के लिए जरूरी था कि ये जो मामला है ये रफा दफा नहीं होना चाहिए, इस मामले को सही तरीके से हैंडल करना जरूरी था। ठीक है guys, he asked only 50%, there he seemed adamant. उन्होंने देखा कि भाई अड़िग हैं। Writes Reverend J Z Hodge, a British missionary in the Champaran, in Champaran who observed the entire episode at close range. तो ही सीम्ड एडमेंट, वो एक अड़िग, देयर ही सीम्ड एडमेंट, जहाँ वो अड़िग प्रतीत हो रहे थे, ऐसा लग रहा था कि 50% तो लेके ही मानेंगे। ऐसा किसने लिखा है? तो रेवरेंड जे, जे जी हॉज ने लिखा है, जो कि एक ब्रिटिश मिशनरी थे जो चंपारण में ही रहते थे, जिन्होंने इस पूरे के पूरे मुद्दे को, इस पूरे के पूरे एंटायर एपिसोड को बहुत अच्छे से, बहुत ध्यान से ऑब्जर्व किया, देखा था। क्लोज रेंज, बहुत नजदीक से वो चंपारण का पूरा घटनाक्रम जो चल रहा था पिछले एक साल से उसे देख रहे थे कि भाई यहाँ पर ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ। तो वो उसको डायरी में लिखते थे कि फिर अब अब आज ऐसा हुआ, आज ऐसा हुआ। धीरे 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 जो प्रगति हो रही थी उसमें उसे वो डेली क्लोजली लिखते थे। तो उन्होंने ऐसा लिखा कि जब उन्होंने 50% की मांग की गांधी जी ने, तो ऐसा लग रहा था कि वो अडिग हो गए हैं, वो 50% लेके ही मानेंगे। Thinking probably that he would not give way, the representative of the planters offered to refund to extend of 25%. और ये सोचते हुए, thinking probably that he would not give way, कि जो शेयर क्रॉपर्स थे, जो लैंडलॉर्ड्स थे, शेयर क्रॉपर्स नहीं सॉरी, जो लैंडलॉर्ड्स थे और जो ब्रिटिश ऑफिसर्स थे, उनको लगा कि गांधी जी अटक गए हैं, 50% लेके ही मानेंगे। अब अगर अपन चाहते हैं कि अपन इसका फायदा उठा लें, तो अपन, उन्होंने क्या किया, उन्होंने आगे होके बोल दिया, बोले हम ज़्यादा से ज़्यादा 25% दे सकते हैं, 25% से ज़्यादा हम नहीं दे सकते। क्योंकि गांधी जी के स्वभाव से क्या लग रहा था कि वो 50% लेके मानेंगे, तो इनको लगा कि इस मुद्दे को अटका दो यहीं पे, वरना गांधी जी जीत जाएंगे सैद्धांतिक तौर पे। अगर 50% दे दिए तो, तो जीत हो गई गांधी जी की, और लोग बाग गांधी जी को कंधे पे उठा के घुमाएंगे फिर तो कि अरे वाह, आप तो ब्रिटिश वालों से और इनसे भी पैसा लेकर के आ गए, वापस किसानों को पैसा दिलाया, ये बहुत बड़ी जीत हो जाती उस समय के हिसाब से। तो यहाँ पे उन्होंने क्या किया, thinking probably that he would not give way, कि उन्होंने ये सोचा ब्रिटिश ऑफिसर्स ने और सबने कि शायद गांधी जी जो है यहाँ पे आत्मसमर्पण नहीं करेंगे या वो इस बात के लिए राजी नहीं होंगे। The representative of the planters, और प्लांटर्स यानी जमींदारों के जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे, जो प्रतिनिधि थे, जितने भी जितने भी प्रतिनिधि थे प्लांटर्स के, उन्होंने ऑफर किया, उन्होंने कहा कि भाई हम आपकी तरफ ये पेशकश करते हैं कि refund to extent of 25%, कि हम 25% तक का जो पैसा है वो हम वापस देने को तैयार हैं। At to his amazement Mister Gandhi took him at his word, thus breaking the deadlock. और उन लोगों के आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा, उनके अमेजमेंट का ठिकाना नहीं रहा, जब गांधी जी ने उनकी इस बात को मान लिया। जमींदारों का के जो प्रतिनिधि थे उन्होंने जो ऑफर किया था 25% का, उसको गांधी जी ने मान लिया और दस ब्रेकिंग the deadlock, और इस तरीके से उन्होंने डेडलॉक वाली सिचुएशन को तोड़ दिया। डेडलॉक की सिचुएशन क्या होती है कि जब दो व्यक्ति अपनी अपनी बात पर अड़िग होकर के अटक जाते हैं, तुम झूठ बोल रहे हो, नहीं मैं झूठ नहीं बोल रहा। अब एक इसी बात को बार बार दोहराया जा रहा है कि तुम झूठ बोल रहे हो, और दूसरा वाला भी बार बार इसी बात को दोहराया जा रहा है कि मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। दोनों में से ना कोई साबित कर रहा है कुछ नहीं, तो अब कौन सही कौन गलत पता ही नहीं चल रहा है। इस कंडीशन को कहते हैं डेडलॉक, कि जहाँ आकर कहते हैं ना मुद्दा फंस गया, अब इसका कोई सोल्यूशन नहीं हो सकता, ये फंसा ही रहेगा, तो उसको कहा जाता है डेडलॉक। तो गांधी जी ने डेडलॉक की सिचुएशन बनने ही नहीं दी। उन्होंने कहा कि तुम बेटा मेरे को अटकाने के मूड में हो, लेकिन क्या 25%, हाँ डन। बोले हैं हाँ डन। हालाँकि वो तो एक पैसा भी नहीं देना चाहते थे ब्रिटिश ऑफिसर, और जो उनके जो रिप्रेजेंटेटिव थे जमींदारों के, लैंडलॉर्ड्स के जो रिप्रेजेंटेटिव थे, वो तो कुछ भी नहीं देना चाहते थे। लेकिन इधर उन्होंने बोला 25%, गांधी जी ने बोला डन। डेडलॉक पे नहीं अटकने देना मामला, कम से कम ये तो है कि वापस जा, बाहर जाके ये तो कह सकता हूँ कि उनको उनकी गलती मनवा के आया हूँ और उन्होंने मानी है कि मेरी गलती है, और ये देखो सबूत, जो पैसा तुम्हारा लिया था उसमें से 25% वापस लौटाया उन्होंने। गलती मानी तभी तो लौटाया, नहीं तो कैसे लौटाते। आई बात समझ में? This settlement was adopted unanimously by the commission, और ये सेटलमेंट, ये समझौता जो था, इसे स्वीकार कर लिया गया, एडॉप्ट कर लिया गया निर्विरोध, बिना किसी विरोध के, कमीशन के द्वारा। आयोग, जिसको हम बार बार लिख रहे हैं कमीशन को, जो आयोग बैठा था ना, जो पूरी जांच पड़ताल कर रहा था, उस आयोग के द्वारा इसे स्वीकार कर लिया गया। गांधी एक्सप्लेन्ड, उसके बाद गांधी जी बताते हैं कि ऐसा क्यों, मैंने 25% पे यस क्यों करी, मैं तो हालाँकि पहले ही बता चुका। Gandhi explained that the amount of the refund was less important than the fact that landlords had been obliged to surrender part of money and with it part of their prestige. Gandhi ji ने उसके बाद व्याख्या करते हुए कहा, एक्सप्लेन करते हुए कहा कि जो भी राशि आपको मिली है ना, अमाउंट ऑफ रिफंड, जो पैसा आपको पुनः प्राप्त हुआ है, वॉज लेस इंपॉर्टेंट, वो कम महत्वपूर्ण है, पैसों का महत्व नहीं है। बात ये नहीं है कि पैसा पूरा दिया, आधा दिया, दो गुना चार गुना दिया, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, है ना। एक बहुत विचित्र सा कथन है, है ना, आप उसे सुनेंगे तो उसके भाव को जाना, है ना, शब्द पर मत जाना, केवल भाव को समझना कि इतना गिरा हुआ इंसान नहीं हूं कि अगर जूते पर रखकर पैसा दोगे तो पैसा उठा लूंगा। बात समझ में आई कि अगर आपको कोई आज की तारीख में 10 लाख रुपए भी दे रहा है, लेकिन अपने जूते पर रखकर दे रहा है और यूं आगे करके दे रहा है कि ले उठा ले, इतना गिरा हुआ इंसान नहीं हूं कि जूते पर रखकर अगर कोई पैसा देगा और कहेगा उठा ले तो मैं उठा लूंगा, क्योंकि वहां से मैं पैसा लेकर के अपने आत्मसम्मान को, अपनी प्रतिष्ठा को, अपनी प्रेस्टीज को उसके पैरों में हमेशा के लिए डाल रहा हूं।
बात समझ में आई? तो एक स्थिति तो ये है कि पैसा तो मिल गया, लेकिन लेने वाले की प्रतिष्ठा चली गई, लेने वाले का आत्मसम्मान शून्य हो गया वहाँ पर, कि अब वो अपने आत्मसम्मान से अपना जीवन जीना उसके लिए संभव नहीं हो पाएगा, क्योंकि वो ऐसा कृत्य कर चुका है, इस तरह का एक काम कर चुका है। लेकिन यहाँ स्थिति हुई है इसकी बिल्कुल उल्टी, विपरीत स्थिति हुई है। क्या हुई है? Then the fact that landlord has been obliged to surrender. सबसे पहली चीज कि लैंडलॉर्ड जो है उन्हें मजबूर किया गया कि वो सरेंडर करें, आत्मसमर्पण करें। पार्ट ऑफ द मनी, पैसे का कुछ हिस्सा, एंड विथ it, और उसके साथ पार्ट ऑफ देयर प्रेस्टीज, अपनी प्रतिष्ठा का भी कुछ हिस्सा। यानी कि जब इन्होंने, आज एक छोटी सी बात है कि आप मान लीजिए किसी के कोई व्यक्ति जो है किसी के सौ रुपये चुरा लेता है, अब सौ रुपये उसने चुरा लिए, ठीक है, अब सामने वाले ने देख लिया कि यार सौ रुपये का कोई महत्व नहीं है, लेकिन उसने दस जनों के सामने कह दिया खड़ा होकर के तूने मेरे सौ रुपये चुराए हैं, तूने मेरे से सौ रुपये लिए। और मान लीजिए जिसने सौ रुपये चुराए हैं वो बहुत ही प्रतिष्ठित आदमी है, बहुत ही एक इज्जतदार इंसान है वो, तो उसका तो बोले भाई सौ के तू तो हजार ले ले, लेकिन ऐसे जमाने में तो मत बोल कम से कम। तो यहाँ पर क्या हुआ कि जब लैंडलॉर्ड्स को पैसा वापस देना पड़ा ना, तो सब लोगों के सामने बात जग जाहिर हो गई कि इन्होंने किसानों के साथ गलत किया है, इन्होंने किसानों के साथ बुरा किया है। कोई भी व्यक्ति अगर आपको एक्सप्लॉइट करता है ना, तो ध्यान रखना हमेशा आपको ऐसा बताकर एक्सप्लॉइट करेगा कि मैं तेरे फायदे के लिए कर रहा हूं यार। तो जमींदारों के पास भी क्या है, बात करने की वो टेक्निक होती है कि आप जाएंगे कि साहब सेठ जी ब्याज पे पैसा चाहिए, पैसा दे दो, हाँ हाँ ले जा, बीस परसेंट, दस परसेंट, तीन परसेंट, पाँच परसेंट, पंद्रह परसेंट, कुछ भी अनशन। भाई बाकी लोगों से बीस लेता हूँ, तेरे से पाँच ले रहा हूँ, तू मेरा प्रिय है, तू मेरा नज़दीकी है, करीबी है, इसलिए तेरे से पाँच ले रहा हूँ, बाकी लोगों से तो बीस परसेंट लेता हूँ महीने के। अब वो जो आपको बैंक ब्याज में जो पैसा आपको अस्सी पैसा सैकड़ा या एक रुपया सैकड़ा के हिसाब से मिल सकता है, वो आपको पाँच रुपये सैकड़ा के हिसाब से ब्याज पे पैसा दे रहा है, लेकिन जता ऐसा रहा है तुम्हारे भले के लिए है, बाकी नहीं चाहिए तो कोई बात नहीं, मुझे मेरा पैसा दे दो, कोई बात नहीं, आप कहीं और से ले लो। तो एक्सप्लॉइट करने वाले की ये सबसे बड़ी कलाकारी होती है कि वो आपको अच्छा बता करके आपको एक्सप्लॉइट करेगा, है ना। आपका कोई दोस्त है, आपको किसी गलत रास्ते पर लगाएगा ना, तो उसमें आपका भला पहले बताएगा कि देख इस गलत रास्ते पे जाने पर तेरी ही भलाई है, क्योंकि वो आपको एक्सप्लॉइट कर रहा है। जब तक आपका फायदा नहीं दिखाएगा आप उसे एक्सप्लॉइट करने नहीं दोगे ना खुद को, इसलिए आपका फायदा दिखाना उसके लिए पहले जरूरी है, पहले आवश्यक है कि भाई तेरा फायदा दिखाओ। तो अब ये जो लैंडलॉर्ड जो अब तक सारे के सारे शेयर क्रॉपर्स को एक्सप्लॉइट कर रहे थे, एक्सप्लॉइट करने का मतलब उनका शोषण कर रहे थे। अब बाकी लोगों की नज़रों में इनकी क्या इज्जत रह गई कि इन्होंने किसानों को लूटा है भाई। समझ में आई बात? अब तो मेरे को लगता है काफ़ी हद तक समझ में आ गया होगा, इतना लंबा चौड़ा भाषण दे दिया मैंने इस पर, क्योंकि ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि गांधी जी ने वहाँ पर पैसों को महत्व नहीं दिया। उन्होंने इस बात को महत्व दिया कि अगर मैं सौ रुपए के दो रुपए भी लेके जाऊंगा ना, तो लैंडलॉर्ड पर क्वेश्चन मार्क लग जाएगा कि भाई जब तू सही था, तूने कुछ गलत नहीं किया, तूने दो रुपए क्यों दिए, दो रुपए भी क्यों दिए तूने, मत देता। तेरे साथ पूरी ब्रिटिश गवर्नमेंट खड़ी थी, वहां पर कमीशन था, तेरे रिप्रेजेंटेटिव थे, क्यों दे के आया? तू तो सही इंसान था ना, तुम तो किसानों के साथ कुछ गलत किया ही नहीं था। लेकिन दो रुपए लेकर के भी गांधी जी जीत जाते, बोले कि अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, दो रुपए ही दे तू, लेकिन बाहर जाके ढोल पूरे जोर से बजाऊंगा कि किसानों को लूटा था और देखो सौ रुपये लूटे थे, अब दो रुपये वापस दिए इसने, क्योंकि ये मानता है कि हाँ मैंने लूटा था किसानों को। ठीक है, तो इस तरीके की सोच से गांधी जी ने इस पूरे मुद्दे को संभाला। Therefore as far as the peasants were concerned, और जहां तक बात है पीसेंट्स की, the planters had behaved as lords above the law. Planters जो हैं, यानी कि बड़े-बड़े जो जमींदार लोग हैं, वो ऐसे बिहेव करते थे, ऐसे व्यवहार करते थे जैसे कि वो कानून के भी ऊंचे हों, यानी कानून से भी बड़े लोग हों। अपने आप को ऐसे दिखाते थे, अरे कानून हमारा क्या कर लेगा, हम ही हैं कानून, जहाँ खड़े हो जाएं वहाँ के लैंडलॉर्ड हम ही हैं। तो एक उस वाले भाव में रहते थे। तो गांधी जी ने थोड़ा विश्व उनको दिला दिया एहसास कि भैया ऐसा मत सोचो, अभी हम जिंदा हैं। <laughs> ठीक है। Now the peasant saw that he had rights and defenders. अब किसान जो है वो ये साफ तौर पर देख रहा था कि उसके पास भी अपने अधिकार हैं एंड डिफेंडर्स, और उसकी रक्षा करने वाले भी हैं। ही लर्न्ड करेज, और उन्होंने साहस को सीखा। साहस के बारे में हम लोग पहले भी एक बार बात कर चुके हैं, फर्स्ट लेक्चर में शायद बात की थी कि मैंने पूछा था कि टेंथ क्लास के अंदर एक बहुत ही प्यारी डेफिनेशन दे रखी है करेज की, साहस की। तो मैंने लिखने के लिए कहा था आप लोगों को, है ना। कुछ लोगों ने लिखा, कुछ लोगों ने नहीं लिखा। जिन्होंने नहीं लिखी है अभी तक करेज की डेफिनेशन, कहीं से भी ढूंढ के लाओ, मुझे मतलब नहीं। मुझे अपने कमेंट बॉक्स में करेज की टेंथ क्लास का जो नेल्सन मंडेला वाला चैप्टर है उसकी डेफिनेशन चाहिए, ठीक है। और वो बहुत प्यारी डेफिनेशन है, उसको जीवन में उतारो, उसको जीवन में उतारोगे तो आपको उससे बहुत कुछ फेस करने में आपको मदद मिलेगी। इवेंट्स जस्टिफाइड गांधीज पोजीशन, और घटनाएं जो घट रही थी उन्होंने गांधी जी की स्थिति को जस्टिफाई किया, यानी कि उचित ठहराया, बता दिया कि गांधी जी कौन थे, क्या थे। Within a few years the British planters abandoned their estate. कुछ ही सालों के अंदर ब्रिटिश प्लांटर्स जो थे, यानी कि ब्रिटिश के जो ब्रिटेन के रहने वाले जो प्लांटर्स थे, बड़े-बड़े जमींदार लोग जो थे, उन्होंने अपने एस्टेट्स को छोड़ दिया, एबेंडन कर दिया, which reverted to the peasants, जो कि वापस उन जमीनों के असली मालिकों को लौटा दिया गया। Indigo share cropping disappeared. Indigo share cropping जो है पूर्ण रूप से लिप्त हो गई, पूर्ण रूप से समाप्त हो गई। उसके बाद कोई Indigo Share क्रॉपिंग नहीं होती थी। Gandhi never contented himself with large political and economic situations. Gandhi ji जो है वो कभी भी संतुष्ट नहीं हुए हिमसेल्फ अपने आप से, विथ लार्ज पॉलिटिकल, इतना बड़ा, इतना विशाल काय राजनीतिक और आर्थिक समाधान करने के बाद भी गांधी जी को अपने मन में संतुष्टि महसूस नहीं हो रही थी। उन्हें लग रहा था कि ठीक है, ये एक मुद्दा था शेयर क्रॉपिंग का, लैंडलॉर्ड्स के अगेंस्ट था, ब्रिटिश ऑफिशियल, ऑफिशियल जो बड़े प्लांटर्स हैं उनके अगेंस्ट था, जीत हो गई ठीक है, लेकिन उनके मन में संतुष्टि नहीं थी। उनको लग रहा था कि कुछ रह रहा है, कुछ छूट रहा है, कुछ रह गया है करना भी। देखते हैं उनके हिसाब से क्या करना रह गया था। He saw the cultural and social backwardness in Champaran. उन्होंने सांस्कृतिक और सामाजिक पिछड़ापन देखा चंपारण के अंदर, चंपारण के गांव में, and wanted to do something about it immediately, और तत्काल प्रभाव से, तत्काल रूप से इसके लिए कुछ करना चाहते थे। He appealed for the teachers. सबसे पहले उन्होंने शिक्षकों से मदद मांगी, शिक्षकों से अपील की। महादेव देसाई एंड नरहरि पारिख। तो महादेव देसाई और नरहरि पारिख जो हैं, दो यंग लोग थे, दो जवान आदमी थे, who had just joined Gandhi as disciples, जिन्होंने अभी-अभी गांधी जी को ज्वाइन किया था, गांधी जी के साथ जुड़े थे, डिसिप्लिन्स यानी उनके शिष्य के तौर पर, एंड their wives और उनकी पत्नियां भी, वॉलंटियर्ड फॉर the work, उन्होंने अपनी तरफ से पेशकश की कि यहाँ के ये चंपारण के गांव के जो लोग हैं इनको पढ़ाने लिखाने की जिम्मेदारी, इनको शिक्षित करने की जिम्मेदारी जो है वो हम ले रहे हैं। और किस तौर पर ले रहे हैं, तो सांस्कृतिक और सामाजिक तौर पर किस प्रकार का व्यवहार किया जाता है, किस प्रकार से एक सामान्य जीवन जिया जाता है, उसके बारे में और साक्षरता को लेकर के हम लोग इनको सिखाना चाहते हैं। उन्होंने अपनी तरफ से पेशकश की कि हम ये काम लोक कल्याण के लिए, समाज सेवा के लिए करना चाहते हैं। Several more came from Bombay, और बहुत सारे लोग भी आए बॉम्बे से, पूना से, and other distant part of land, और भारत के दूरवर्ती इलाकों से भी आए। Devdas, Gandhi ji youngest son, Devdas जो कि गांधी जी के सबसे छोटे बेटे थे, अराइव्ड फ्रॉम the आश्रम, वो भी आश्रम से वहां पर आ गए Champaran. So did Mrs Gandhi, और मिसेस गांधी जो हैं, गांधी जी की पत्नी, जिन्हें हम कस्तूरबा देवी भी कहते हैं, है ना, कस्तूरबा बाई जिन्हें कहा जाता है, वो गांधी जी की जो पत्नी थी वो भी आ गई। Primary schools were opened in 6 villages, 6 गांवों में प्राइमरी स्कूल्स यानी कि प्राथमिक विद्यालय खोले गए। कस्तूरबा बाई या Kasturbai taught the Ashram rules on personal cleanliness. Kasturba Bai ने आश्रम के जो नियम थे, सेवाग्राम आश्रम के जो नियम थे, पर्सनल क्लीनलीनेस यानी कि स्वयं को साफ सुथरा रखने के विषय में, एंड कम्युनिटी सैनिटेशन, और कैसे सामुदायिक तौर पर साफ सफाई रखते हैं। ठीक है कि भाई मैं अपने घर का कचरा पड़ोसी के घर में डाल दूं, पड़ोसी अपने घर का कचरा मेरे घर में डाल दे, हम सब लोग अपने घर का जो फ्रंट है उसको छोड़ करके, आपने देखा होगा लोगों को कचरा डालते हैं तो कैसे डालते हैं, जैसे उनके घर का ये फ्रंट है ना, मान लीजिए ये पिक्चर है, ये किसी के घर का फ्रंट है, अब उसमें से किसी आदमी को कचरा डालना है तो वो जस्ट गेट के बाहर आएगा, बाहर आकर के इस जगह कचरा डाल देगा क्योंकि उसकी लैंड यहाँ तक है, इसके जस्ट इधर पास में। आई मेरी बात समझ में? तो ये क्या है, ये कम्युनिटी सैनिटेशन नहीं है कि आप ये सोच रहे हो कि मैं इतना सा अगर साइड में पटक दूंगा अपने घर से कचरा तो उससे फैलने वाली बीमारियां मेरे घर तक नहीं आएंगी। ये बेवकूफ़ी वाली सोच है, ये समझदारी वाली सोच नहीं है। मैं अपने घर को, अपने मोहल्ले को साफ रखूं, वो कहलाता है कम्युनिटी सैनिटेशन कहलाता है। हेल्थ कंडीशंस वर मिजरेबल, वहां के जो लोग थे उनकी जो हेल्थ कंडीशन थी यानी कि शारीरिक स्वास्थ्य जो था उनका, वो बहुत दयनीय स्थिति में था, बहुत बेकार था। Gandhi got a doctor to volunteer his service for six month. Gandhi ji एक डॉक्टर को लेकर आए जिसने निःशुल्क अपनी सेवा देने का प्रस्ताव दिया छह महीने के लिए। थ्री मेडिसिन वर अवेलेबल, केवल तीन दवाइयां वहां पर उपलब्ध थी। पहला था कस्टर ऑयल जिसे अरंडी का तेल कहा जाता है, दूसरा है कुनैन और तीसरा है सल्फर गंधक जिसे ऑइंटमेंट कहा जाता है, जो क्रीम या मलहम की तरह काम करता है। ठीक है, तो केवल ये तीन दवाइयां थी मूल तौर पर, मोटे-मोटे तौर पर, जिससे सभी लोगों का इलाज किया जा रहा था। Anybody who showed a coated tongue was given a dose of castor oil. कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसके जीभ पर बहुत ज्यादा मैल जमा हो उसे कस्टर ऑयल दिया जाता था, एक मात्रा एक डोज दे दिया जाता था। Anybody with malaria fever received quinine plus castor oil. कोई भी व्यक्ति जिसे मलेरिया का बुखार हो रहा होता था तो उसे कुनैन भी दिया जाता था और कस्टर ऑयल भी दिया जाता था। एनीबडी विथ स्किन इरप्शन, किसी के भी अगर ऊपर स्किन पे अगर फोड़े फुंसी कट घाव कुछ भी लगा हुआ होता था, received ointment plus castor oil, तो उसे ऑइंटमेंट और कस्टर ऑयल दिया जाता था। यानी तीन मूल दवाइयों से सभी लोगों का इलाज किया जा रहा था, बेसिक जो समस्याएं हैं उनका निराकरण किया जा रहा था। Gandhi notice the filthy state of women's cloth. Gandhi ji ने ध्यान दिया कि कितनी गंदी स्थिति में यहाँ की औरतें जो हैं वो अपने ओढ़ावे पहनावे के साथ कितनी गंदगी रखती हैं या कितनी बुरी स्थिति है औरतों की जो कपड़े पहनने की अवस्था है उसकी। He asked Kasturbai to talk to them about it. अब एक पुरुष होने के नाते किसी महिला से इस विषय में बात करना उनके वस्त्रों के विषय में उचित नहीं लगता, तो उन्होंने कस्तूरबा बाई से कहा कि जाओ इनसे कपड़े सलीके से पहने, साफ सुथरे कपड़े पहने, इस बारे में बात करो। One women took Kasturbai into her hut, तो एक औरत उनमें से कस्तूरबा बाई को अपनी झोंपड़ी में ले गई एंड सेड, और कहा, look there is no box और कबर्ड, देखो यहाँ पर कोई भी बक्सा या कोई भी अलमारी नहीं है। Here for clothes, कपड़ों के लिए। और क्यों नहीं है? The sari I am wearing is the only one I have, क्योंकि जो साड़ी मैंने भी आपके सामने पहन रखी है ना, मेरे पास मात्र यही साड़ी है, इसके अलावा मेरे पास और कोई साड़ी है ही नहीं। तो हमारे पास देखो ना बक्सा है ना अलमारी है, क्यों नहीं है? क्योंकि हमारे पास कपड़े ही नहीं है। जो कपड़ा पहन रखा है तन पे जो है, बस वही मेरे पास एकमात्र कपड़ा है, उसके अलावा और कोई साड़ी मेरे पास है ही नहीं। During his long stay in Champaran, Gandhi kept a long distance watch. इतने लंबे समय जब वो चंपारण में रहे तो गांधी जी ने दूर से ही लेकिन नजर बनाए रखी, देखभाल करते रहे, निगरानी करते रहे ऑन the आश्रम, अपने आश्रम की। He sent regular instruction by mail and asked for financial accounts. वो लगातार निर्देश भेजते रहते थे पत्र के जरिए और फाइनेंशियल अकाउंट यानी कि आर्थिक स्थिति के बारे में पूरा लेखा जोखा मांगते रहते थे। Once he wrote to the resident that it was time to fill the old latrine trenches. एक बार उन्होंने पत्र लिखा वहां के निवासियों को जो आश्रम में निवास कर रहे थे कि समय हो गया है कि पुराने जो लेट्रिन ट्रेंचेस हैं, बड़े गड्ढे जो हैं, अ, मलमूत्र त्याग करने के, वो अब भर गए हैं, उन्हें वापस मिट्टी से दबा देना चाहिए, मिट्टी से वापस ढक देना चाहिए। एंड डिग न्यू वंस, और नए गड्ढे खोद लेने चाहिए। Otherwise the old ones would begin to smell bad, नहीं तो पुराने गड्ढे जो हैं उनमें से दुर्गंध आने लगेगी, उनमें से गंदी बदबू आने लगेगी। तो ये है दूरंदेशिता कि आप वहां नहीं हो लेकिन आपको पता है कितने समय में कौन सा काम कैसे होता है। तो आप भले वहां नहीं भी हो तो भी आपको पता है कि अच्छा सामान्यतः डेढ़ महीने में, दो महीने में राशन खत्म होता है, तो दो महीने होने से पहले, डेढ़ महीने होने से पहले ही आपने उनको पत्र लिख करके आप बता देते हो कि भैया राशन खत्म होने वाला है, एक बार चेक कर लेना और ले आना, कितने का क्या आया मुझे हिसाब भेज देना। तो हर चीज़ का पहले से पता होना, जानकारी होना और उसके बारे में उस पर नज़र रखना, उसकी देखभाल करना, उसके बारे में सूचना एकत्रित करते रहना। The Champaran episode was a turning point in Gandhi's life. Champaran की ये जो घटना थी ये महात्मा गांधी के जीवन का एक महत्वपूर्ण मोड़ था।
What I did, मैंने क्या किया, ही एक्सप्लेन्ड, उन्होंने व्याख्या करते हुए बताया, was a very ordinary thing, बहुत ही साधारण सा मैंने काम किया। I declare that the British could not order me about in my own country. मैंने बस केवल ये घोषित कर दिया या मैंने ये घोषणा कर दी कि ब्रिटिशर्स जो हैं, ये बात हो रही है जब सुपरिटेंडेंट ने उनको कहा था कि तिरहुत डिस्ट्रिक्ट छोड़ के चले जाओ, उस बारे में कह रहे हैं गांधी जी कि मैंने तय किया कि ब्रिटिश जो है वो मुझे आदेश नहीं दे सकते मेरे ही देश में, मेरे ही देश में मैं कहाँ रहूँगा, कहाँ जाऊँगा, कहाँ आऊँगा, इस बात पर मुझे ब्रिटिशर्स जो है वो आदेश नहीं दे सकते, ब्रिटिशर्स से मैं इस बात का आदेश नहीं लूँगा। But Champaran did not begin as an act of defiance, लेकिन चंपारण जो है उसकी जो ये था ना सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, अवहेलना वाला जो कार्य था, उससे शुरुआत नहीं हुई। It grew out of an attempt to alleviate the distress of large number of poor peasants. इसकी शुरुआत हुई थी कि जब उन्होंने डिस्ट्रेस यानी कि जो बड़ी संख्या के अंदर जो गरीब किसान हैं उनकी समस्या को कम करने के लिए या हटाने के लिए जब उन्होंने प्रयास किया, वहाँ से इस घटना की या चंपारण एपिसोड की शुरुआत हुई थी। यानी कि मैं कोई सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाने नहीं गया था वहाँ पे कि भाई मैंने सोच लिया कि हाँ मैं चंपारण जाऊँगा, वहाँ जाके क्या करूँ, अच्छा सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च कर देंगे। मेरा वो इरादा नहीं था, मैं उस विचार के साथ चंपारण नहीं गया था, मैं तो गरीब किसानों की जो समस्या है उसे दूर करने के लिए गया था। तो चंपारण का जो घटनाक्रम है उसकी शुरुआत वहाँ से हुई है। This was the typical Gandhi pattern, और यही गांधी जी का एक टिपिकल विशिष्ट तरीके का या जो हमेशा से ऐसा होता रहता था वही एक पैटर्न था। His politics were intertwined with the practical day to day problem of the millions. करोड़ों लोगों की जो रोजमर्रा की जो व्यवहारिक समस्याएँ हैं, जो वास्तविकता में कि हाँ हमारी डेली लाइफ जो है वो इससे इफेक्ट हो रही है, इस तरह की रोजमर्राओं की जो समस्याएँ हैं उनसे गुथी हुई होती थी। उनकी राजनीति थी ही ऐसी। बहुत सारे लोग राजनीति करते हैं और राजनीति में उनकी बातें बहुत अलग-अलग होती हैं। कोई चाइना के बारे में बात कर रहा है, कोई पाकिस्तान के बारे में बात कर रहा है, कोई किसी और मुद्दे पे बात कर रहा है, कोई बात कर रहा है कि, अ, अमेरिका में क्या चल रहा है, है ना, कोई और बात कर रहा है तो हाईवेज की बात कर रहा है। लेकिन आप अगर एक आम या एक सामान्य इंसान की तरफ देखोगे तो उसके लिए रोटी, कपड़ा, मकान, रोजगार, बिजली, पानी, ये पाँच छः सात चीज़ें जो है बेसिक है। आजकल सेलफोन भी वैसे बेसिक नीड्स में आ गया है, <laughs> एक मोटरसाइकिल और एक सेलफोन। तो एक इंसान की जो बेसिक नीड है, जो उसकी मूलभूत आवश्यकताएँ हैं, उस पर राजनीतिक ज़्यादा चर्चा होती नहीं है, उस पर ज़्यादा राजनीतिक बात होती नहीं है। किसी ने कुछ कह दिया तो उस पर राजनीतिक चर्चा शुरू हो जाएगी। लेकिन गांधी जी की जो पॉलिटिक्स का स्टाइल था ना, उनका स्टाइल बड़ा अनोखा था।
वो बात करते थे कि ऐसी बातें होती थी उनकी, आपने गांधी जी को कई तस्वीरों में देखा होगा, बहुत छोटी सी घुटनों तक की धोती पहनते थे वो, कि मेरे देश के आधे से ज़्यादा लोग या कई लोग ऐसे हैं, आधे से ज़्यादा तो नहीं कहूँगा, कई लोग ऐसे हैं जिन्हें ठीक तरीके से कपड़ा पहनने को भी नहीं मिलता, तो मैं नहीं पहनूँगा। तो वो एक ही धोती के दो टुकड़े करते थे, आधी नीचे पहनते थे और आधी को ऊपर एक अंगरखे की तरह उसे लपेट लेते थे। बिल्कुल बेसिक, किसी इंसान का कपड़े पहनने की आवश्यकता उसकी बेसिक नीड है, उसकी मूलभूत आवश्यकता है। गांधी जी मूलभूत आवश्यकताओं पर विचार करते थे। अभी आपने चंपारण में देखा ना, क्या बात हुई, सामाजिक और सांस्कृतिक तौर पर कैसा जीवन जीना चाहिए। बीमारी है, मूल दवाइयों से ठीक की, कपड़े जो हैं कम से कम पहनो तो सलीके से, एक है, दो है, चार हैं, वो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जितने हैं तरीके से तो पहनो कम से कम उनको। तो इस तरीके की गांधी जी की पॉलिटिक्स होती थी और वो व्यवहारिक चीज़ों को ठीक करते करते ही कब वो आंदोलन बहुत बड़ा हो जाता था उनको खुद को पता नहीं चलता था। ठीक है, नेक्स्ट आता है, he was not a loyalty to abstractions, it was a loyalty to living human beings. ये वफादारी जो है ये कल्पना की वस्तुओं के लिए नहीं थी, यानी कि he was not a loyalty, his was not a loyalty to abstractions, यानी कि जो भी कल्पनात्मक चीजें हैं, सोच विचार वाली चीजें हैं, उनके प्रति उनकी वफादारी या लॉयल्टी नहीं थी, बल्कि जीते जागते जो लोग हैं, सजीव जो लोग हैं, ह्यूमन बींग्स जो हैं, मानव जो हैं, उनके लिए उनकी लॉयल्टी थी। In everything Gandhi did, moreover he tried to mould new free Indian. हर चीज जो गांधी जी जो भी करते थे उसमें ज्यादा से ज्यादा, इसके अलावा वो ये कोशिश करते थे, ही ट्राइड टू मोल्ड, वो निर्माण करते थे या ढालते थे लोगों के स्वभाव को, अ न्यू फ्री इंडियन, एक नए और स्वतंत्र भारतीय का निर्माण करने के तौर पर, who could stand on his own feet and thus make India free, जो अपने पैरों पर खुद खड़ा हो सके और भारत को स्वतंत्र कर सके। आज की तारीख में भी यही होता है कि जैसे प्रयास मैंने भी किया थोड़ा सा, लेकिन शायद और प्रयास किया जा सकता था, आगे कुछ ना कुछ और ऐसा लाऊँगा कि प्रयास और उसको आगे बढ़ के करूँगा, कि हमने टेंस को बहुत डिटेल में समझा, बहुत डिटेल में पढ़ा हम लोगों ने। और उसके बाद भी कई स्टूडेंट्स का ऐसा कमेंट आ गया कि सर हम टेंस पढ़ लिए, टेंस याद हो गया, सब कुछ ठीक है, लेकिन अभी भी लिख नहीं पा रहे, अभी भी इंग्लिश लिखना चाह रहे हैं तो लिख नहीं पा रहे हैं। वो लिख इसलिए नहीं पा रहे हैं, कुछ विद्यार्थियों से जिनसे मेरी बात हुई फ़ोन पे, उससे मैं ये समझ पाया कि वो लिख इसलिए नहीं पा रहे हैं क्योंकि वो लिख ही नहीं रहे।
वो लिखेंगे तो लिखने में आ जाएगा। उनको तो मैंने, अ, पहली राय तो यही दी कि आप लिखो तो सही। आप जब तक लिखोगे नहीं तब तक वही वाली बात है कि घर पे एक बुक खरीद के ले आओ, कार कैसे चलाते हैं और उस किताब को पढ़ते रहो। जब तक कार में बैठोगे नहीं, ड्राइविंग सीट पर नहीं बैठोगे, हाथ में स्टीयरिंग नहीं आएगा, गियर नहीं आएगा, पैर के नीचे आपके पेडल्स नहीं होंगे, तब तक कार चलाना कैसे सीखोगे? तो पहली चीज़ तो ये है कि लिखना ज़रूरी है। दूसरी चीज़ जो ये है कि लिखने में, आंसर लिखने में या चैप्टर से रिलेटेड कुछ लिखना चाहते हैं तो दिक्कत होती है। तो उसके लिए तीन मोटे-मोटे काम आपको करने होंगे जो सामान्यतः मैंने बाकी विद्यार्थियों को भी बताए हैं। सबसे पहला काम, वर्ड मीनिंग पे ध्यान दीजिए, क्योंकि शब्द या शब्दकोश जो है वो एक फ्यूल है, वो ईंधन है, पेट्रोल है। वो जितना आपके पास पेट्रोल होगा ना आपकी टंकी में, आप उतना ही चलोगे। बात समझ में आई? मोटरसाइकिल चलाते हैं ना, तो उसमें पेट्रोल डालना और अपने दिमाग में वर्ड मीनिंग डालना, ये बहुत ज़रूरी है। अब आप इंग्लिश लिखना तो चाहते हो, लेकिन इंग्लिश में उस वर्ड को कहते क्या है आपको पता ही नहीं है। तो सेंटेंस स्ट्रक्चर तो बहुत अच्छे से आता है sir, subject plus helping verb plus main verb plus object. और बताओ सर क्या बताएं, <laughs> उससे काम नहीं होने वाला। सब्जेक्ट में लिखोगे क्या, इंग्लिश में पता ही नहीं है सब्जेक्ट कौन है क्या है, वर्ब वहां कौन सी हुई पता ही नहीं है। तो सबसे पहले अपनी जो चैप्टर्स हैं, जो बुक है, उसके वर्ड मीनिंग को तैयार कीजिए, number one. Number two, grammar command, जिसमें हम लोग सीधी सीधी बात कर लेते हैं किसके बारे में, टेंस के बारे में, जो बेसिक सेंटेंस स्ट्रक्चर है। और थर्ड चीज जो है वो है राइटिंग। सेंटेंस स्ट्रक्चर रखो, वर्ड मीनिंग वाले वर्ड उसमें डालो और आंसर लिखो, सेंटेंस लिखो। ये तीन ही तरीके हैं जिससे आप लिखना सीख सकते हो। इसके अलावा आप प्रयास कर सकते हैं, फ्री स्टाइल राइटिंग कर सकते हैं कि नहीं सर मैं वर्ड मीनिंग और उस तरीके से नहीं लिखना चाहता, मैं तो जो मेरे दिमाग में वर्ड्स आ रहे हैं इंग्लिश के मैं तो उन्हीं को लिखना चाह रहा हूँ, और उसके बाद मैं जैसे जैसे इंग्लिश और पढ़ूंगा मैं अपनी वोकेबलरी को एड ऑन करता जाऊंगा। तो फ्री स्टाइल राइटिंग भी आप कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से प्रारंभिक तौर पे आपके लिए अच्छा रहेगा कि इस तरीके से आप प्रयास करें, ठीक है। Early in the Champaran action, जब चंपारण की शुरुआत हुई थी, चार्ल्स फ्रीरर एंड्रयूज एक इंग्लिश जो पैसिफिस्ट थे, यानी कि शांति दूत थे, जो कि ब्रिटेन से ही आए थे, लेकिन वो चाहते थे कि समाज में, भारत में, भारतीय समाज में शांति रहे। वो बहुत ज़्यादा सरकार के समर्थक नहीं थे। Who had become a devotee, Devoted follower of the Mahatma, जो कि बहुत ही समर्पित, समर्पित फॉलोअर बन गए थे, अनुगामी या समर्थक बन गए थे महात्मा गांधी के। Came to bid Mahatma Gandhi farewell, वो महात्मा गांधी को विदा करने के लिए आए, उन्हें गुड बाय कहने के लिए आए। Before going on a tour of duty to the Fiji Islands, जब वो अपने एक टूर के लिए जा रहे थे, अपनी ड्यूटी के लिए फिजी आइलैंड्स के अंदर। Gandhi's lawyer friends thought it would be a good idea for Andrews to stay in Champaran, कि ये एक बहुत ही अच्छा विचार होगा, ये बहुत ही अच्छा होगा अगर एंड्रयूज जो है वो चंपारण में ही रुके एंड हेल्प देम, और उनकी सहायता करे। Andrews was willing if Gandhi agreed. Andrews भी यही चाह रहा था कि भाई मैं चंपारण में ही रुक जाऊं और चंपारण का जो आंदोलन चल रहा है इसमें गांधी जी की मदद करूं, लेकिन वो ये चाहता था कि उसके लिए गांधी जी उन्हें अनुमति दें कि हाँ भाई ठीक है तुम भी रुक जाओ और हमारे इसमें साथ दो, हमारा साथ दो। तो यहाँ पर क्या है कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ ड्यूटीज आपको देखने को मिल रहा है। एक तरफ उसका जो कर्तव्य है वो है कि फिजी आइलैंड जाए और आगे का अपना जो ड्यूटी है कर्तव्य निभाए। दूसरी तरफ वो चाहता है कि भाई क्योंकि मैं एक समाज सेवी हूँ, मैं एक, अ, शांति दूत हूँ और गांधी जी का बहुत पुरजोर समर्थक हूँ, तो मैं गांधी जी के साथ रुकूं और ये जो आंदोलन चल रहा है, जो मूवमेंट चल रहा है, इसमें गांधी जी का साथ दूं। दोनों चीज़ें वो चाह रहा था। But Gandhi was vehemently oppose, लेकिन गांधी जी ने बहुत जोरदार तरीके से, पुरजोर ढंग से सख्त रवैया अपनाते हुए इसका विरोध किया। अब फिर से कारण आ जाएगा कि विरोध क्यों किया भाई, सीधा सा प्रश्न है कि एक अंग्रेज आपका साथ देना चाह रहा है आंदोलन में अंग्रेजों के खिलाफ, तो अच्छी बात है, इसका गांधी जी विरोध क्यों कर रहे हैं? तो गांधी जी बड़े कॉम्प्लेक्स आदमी हैं, इतने आसानी से समझ में नहीं आते हैं, इनको बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा तब गांधी जी समझ में आएंगे। अच्छा वास्तविक जो लोग बहुत, अ, सीमित या बहुत ही आप ये कहेंगे कि बहुत ही लिमिटेड नॉलेज रखते हैं वो गांधी जी के बारे में कुछ भी कहते रहते हैं, लेकिन जो गांधी जी को बहुत गहराई से जानते हैं वो गांधी जी के बारे में कभी भी आपको कोई गलत या अनैतिक बात करते हुए नजर नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि वो जानते हैं कि ये इस तरह की शख्सियत होना, इस तरह की पर्सनैलिटी होना या इस तरह का एक इंसान होना ही अपने आप में ऐसा लगता है उनको पढ़ करके कि it's near to impossible, कोई इंसान ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसा कैसे हो सकता है? आप उनके जीवन की कहानियां पढ़ेंगे तो आपको लगेगा ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो ये चीज़ें हैं, ठीक है। He said you think that in this unequal fight it would be helpful if we have an English man on our side. तो आप लोगों को, अब ये उनको कह रहे हैं वकीलों को, आप लोगों को ये लगता है कि ये एक बराबरी का युद्ध नहीं है, अनइक्वल फाइट है, यानी कि ब्रिटिशर जो है वो बहुत ताकतवर है और हम लोग बहुत कमजोर हैं। तो अनइक्वल फाइट में ये बहुत ही मददगार साबित होगा अगर एक अंग्रेज हमारी तरफ हो। This shows the weakness of your heart, और ये चीज आपके मन की, आपके दिल की कमजोरी को बताता है कि आप भले कितना ही यहाँ पे खड़े होकर के चिल्ला लो, लेकिन अंदर से आप कितने कमजोर हो, आप कितने डरपोक हो, कायर किस्म के इंसान हो आप, कि आप उसको अपने तरफ इसलिए रखना चाहते हो कि अरे यार इससे हमारा पक्ष मजबूत हो जाएगा। तो ये वीकनेस है तुम्हारे हार्ट की। The cause is just and you must rely upon yourselves to win the battle. मुद्दा न्याय संगत केवल तभी होगा जब तुम स्वयं पर निर्भर होकर के, अपने आप पर निर्भर हो जाओगे और उसके बाद इस युद्ध को जीतने का प्रयास करोगे, या खुद पर निर्भर रह करके, आत्मनिर्भर होकर के अगर युद्ध लड़ोगे। You should not seek a prop in Mister Andrews because he happens to be an Englishman. तुम्हें मिस्टर एंड्रयूज को एक बैसाखी या सहारे की तरह इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि संयोगवश वे एक अंग्रेज हैं, यानी कि वे मिस्टर एंड्रयूज अच्छे आदमी है, सब कुछ ठीक है, लेकिन तुम मिस्टर एंड्रयूज को अपनी तरफ इसलिए नहीं मिलाना चाह रहे हो क्योंकि ये अच्छे आदमी हैं, इसलिए मिलाना चाह रहे हो क्योंकि ये अंग्रेज हैं। और एक अंग्रेज जब दूसरे अंग्रेज की खिलाफत करेगा तो लोग देखेंगे कि यार देखो ये अंग्रेज भी तो है, ये कितना अच्छा अंग्रेज है, और हो सकता है कि आपके आंदोलन को और बल मिले। ये तुम्हारी सोच जो है, मुझे इससे समस्या है, और ये तुम्हारी वीकनेस को दर्शाता है, ये तुम्हारी कमजोरी को दर्शाता है। He had read our minds correctly, उन्होंने हमारे दिमाग को बहुत अच्छी तरीके से समझ लिया है, समझ लिया था। राजेंद्र प्रसाद कमेंट्स, राजेंद्र प्रसाद जी ने उस समय कमेंट किया, and we had no reply, और हमारे पास इस बात का कोई जवाब नहीं था। Gandhi in this way taught us a lesson in self reliance, और इस तरीके से गांधी जी ने हमें एक सबक सिखाया, एक पाठ सिखाया आत्मनिर्भरता का या स्वावलंबन का, अपने आप पर निर्भर होकर के ही कार्य करना। Self reliance, Indian independence and help to sharecroppers were all bound together. आत्मनिर्भरता, भारतीय स्वतंत्रता और किसानों की मदद करना। अगर आप बहुत बड़े तौर पर अगर सोचोगे ना तो ये सारी चीजें साथ में मिली हुई है, साथ में जुड़ी हुई, ये तीन अलग-अलग चीजें नहीं है, ये सारी चीजें एक ही है। क्योंकि अगर सेल्फ रिलायंस नहीं होता, आत्मनिर्भरता नहीं होती, आत्मविश्वास नहीं होता, तो शायद गांधी जी चंपारण ही नहीं आते। सोचो गांधी जी क्या सोच के चंपारण आ गए होंगे कि हाँ ऐसी ऐसी बात है, अच्छा ठीक है लो चलो। आपको अगर मैं आपके शहर में कह दूं ना कि मुझे यहाँ ये दिक्कत हो गई है, तो शायद आपको सोचना पड़ जाए कि मैं किसको फ़ोन करूँगा, किससे बात करूँगा, सर ने तो बता दिया समस्या हो गई है और मैं सर की मदद भी करना चाहता हूँ, लेकिन मैं करूँगा कैसे, आपके कानों में से धुआं निकलने लग जाएगा। <laughs> और गांधी जी एक ऐसे व्यक्ति थे, बोले हाँ क्या बोले, वहाँ सर ऐसी ऐसे, हाँ चलो चलो वहाँ चलेंगे, देखेंगे क्या करो, क्या हो रहा है, क्या समस्या है, क्या होगा, देख लेंगे। वो किसी के ऊपर निर्भर होके नहीं गए वहाँ। उन्होंने पहले दस जनों से फोन करके या पत्र लिख के बात नहीं करी कि मैं आऊं कि नहीं आऊं, वहां पे पुलिस वाले मारते पीटते तो नहीं है, <laughs> कुछ नहीं, हाँ क्या ये, हाँ, चलो चलता है चंपारण, वहां चल के देखेंगे क्या हुआ। गए थे वो तो इज्जत से पटना गए थे, शुक्ला जी लेके गए थे, नहीं मिले पटना, चलो कोई बात नहीं, मुजफ्फरपुर चलते हैं, वहाँ से चलो भाई चंपारण चलते हैं, चलो क्या दिक्कत है, ठीक है। तो इस तरीके की उनकी पर्सनैलिटी थी, इस तरीके के महात्मा गांधी जी थे। तो मेरा तो निजी तौर पर यह मानना है कि हमारे भारत के जितने भी जो भी महापुरुष हुए हैं, आप अगर पढ़ना चाहते हैं, कभी आपको समय मिलता है आज परीक्षा के बाद, जीवन में कभी भी, तो जब जितना जहां मौका मिल जाए तब उतना वहां उन्हें पढ़ते रहिए। वो कुछ ना कुछ आपको जीवन में बहुत महत्वपूर्ण सीख देंगे, कुछ ना कुछ आपको उससे सीखने को ही मिलेगा, ठीक है। तो मैं चाहता हूं कि ज़्यादा कुछ नहीं, केवल पांच गुण, गांधी जी के पांच गुण आपको इसे भी यहां लिखिए जो इस चैप्टर में आपको देखने को मिले। इस पाठ में गांधी जी के कौन से पांच गुण आपको देखने को मिले हैं जिससे आप अपने जीवन में कुछ सीख सकते हैं, उन पांच गुणों के विषय में आप इंग्लिश में नीचे लिख दीजिए। किसी को हिंदी में याद आ रहे हो तो दो मिनट के लिए गूगल ट्रांसलेट पे चल जाना, वहाँ जाके ट्रांसलेट करके प्लीज़ इंग्लिश में लिख देना। लेकिन आई रिक्वेस्ट कि इंग्लिश में मुझे गांधी जी के पांच गुण लिख करके आप इस कमेंट बॉक्स के अंदर मुझे बताइए। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that, take care of yourself. Bye bye, see you.